नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका VKS physics academy. BSc third year exam के अंदर जो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे हैं उसके अंदर पेपर फर्स्ट क्वांटम फिजिक्स का कंप्लीट हो चुका है, उसका पेपर भी हो गया है और उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन आए हैं जो हमने बताए थे। इसके बाद पेपर नंबर दो जो है nuclear and solid state physics का, उसकी चार यूनिट के इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं अपलोड कर चुका हूँ। कल ही हमने nuclear physics की यूनिट नंबर एक जो है nuclear प्रॉपर्टी और बाइंडिंग एनर्जी, उसको अपलोड किया था। तो उसकी जो सॉल्यूशन है क्वेश्चन के वो मैं telegram channel पे अपलोड करूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर दें ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक ये चैनल पहुंचे और वो विद्यार्थी जो है वो इसके माध्यम से पढ़ सकें। तो आज हम nuclear physics यूनिट नंबर दो के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करेंगे और इसी के साथ ही इस पेपर की टोटल पाँच यूनिट जो हैं उसके इंपॉर्टेंट प्रश्न अपलोड हो जाएंगे। 2022 में इनके आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। telegram channel से आप जुड़ सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर लिंक ओपन नहीं होता है तो इसी चैनल का नाम आप टेलीग्राम में लगा के और वहां से डायरेक्ट ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो यहाँ से सेक्शन ए के अंदर हम बात करते हैं। सेक्शन ए के अंदर हमारा क्वेश्चन आता है पहला, स्वतः विखंडन सेल्फ फ्यूजन क्या होता है, गुणन कारक मल्टीप्लिकेशन फैक्टर क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेक्शन बी के अंदर इसको डिटेल से भी पूछा जा सकता है। क्रांतिक द्रव्यमान क्रिटिकल मास क्या होता है, nuclear रिएक्शन के अंदर इसका क्या इंपॉर्टेंस है, श्रृंखला विक्रिया चैन रिएक्शन क्या होती है, प्रोटॉन प्रोटॉन चक्कर क्या होता है, प्रोटॉन प्रोटॉन चक्कर को लिखना भी आ सकता है, आया भी है पहले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसमें एक मेन पॉइंट आपको बता रहा हूँ, तीन भारतीय रिएक्टरों के नाम, जो इंडियन रिएक्टर हैं उनके नाम आपको पूछ सकते हैं। तीन भारतीय रिएक्टर के नाम कौन कौन से हैं, यानी आधा आधा नंबर करके आपको डेढ़ नंबर में तीन नाम आ सकते हैं। इसके अलावा नाभिकीय विखंडन फिशन है वो क्या होता है। इसके बाद हम बात करें सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी में न्यूमेरिकल भी आते हैं, आपको वो भी बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन बी के अंदर आपका क्वेश्चन है स्वयं पोषी श्रृंखला अभिक्रिया की शर्तें क्या है, यानी जो नेसेसरी कंडीशन है सेल्फ चेन रिएक्शन की वो क्या होती हैं, ये आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। इसके अलावा स्वतः विखंडन और विभव रोधिका पोटेंशियल बैरियर और सेल्फ फिशन है वो क्या होता है, पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करना भी आ सकता है। इसके अलावा इसके अंदर पार्ट भी आ सकता है कि सममित स्वतः विखंडन की शर्तें क्या है। नाभिकीय विखंडन और संलयन में अंतर, ये पहले पूछा तो नहीं गया है लेकिन अब की बार हो सकता है इसको पूछ लिया जाए कि नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में डिफरेंस क्या होता है। पाँच छह पॉइंट आपको लिखने हैं, तीन नंबर के अंदर ये आ सकता है। इसके अलावा गुणन कारक जो भी मैंने सेक्शन ए के अंदर आपको बताया उसको डिटेल से एक्सप्लेन करके सेक्शन बी के अंदर भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद मैं आपको तीन न्यूमेरिकल बता रहा हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपका फर्स्ट न्यूमेरिकल है, यदि एक शक्ति रिएक्टर में तीस हजार किलोवाट की दर से शक्ति उत्पन्न होती है तो उसमें प्रति सेकंड कितने यूरेनियम परमाणुओं का विखंडन होगा? यानी आपको यूरेनियम परमाणुओं की संख्या यहाँ पर बतानी है। यदि एक विखंडन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा विमुक्त होती है तो 1000 घंटों में प्रचालन में यूरेनियम की कितनी मात्रा का विखंडन होगा? यानी एक प्रकार से इसमें दो क्वेश्चन ऐड किए गए हैं। हो सकता है आपको आधा क्वेश्चन पूछ ले, हो सकता है पूरा भी पूछ ले। इनका सॉल्यूशन जो है वो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि 100 ग्राम यूरेनियम 235 के विखंडन से उत्पन्न ऊर्जा की गणना करो। एक विखंडन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा उत्पन्न होती है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है वो यही है। इसके बाद एक और रहता है हमारा, तीन न्यूमेरिकल हमने आपको बताए हैं कि बानवे यूरेनियम 235 के एक नाभिक के विखंडन से 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आपको गणना करनी है कि एक सेकंड में कितने विखंडन होने चाहिए, यानी विखंडन की संख्या बतानी है कि 2 किलो वाट शक्ति प्राप्त हो सके। इन सभी के सॉल्यूशन है वो आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। इसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन सी की। तो सेक्शन सी के अंदर लिक्विड ड्रॉप मॉडल की सहायता से, यानी जो द्रव बूंद मॉडल है उसकी हेल्प से नाभिकीय विखंडन को समझाना बड़ा विस्तार से आ सकता है, क्योंकि ये पहले आया हुआ नहीं है तो अब की बार इसके चांसेस ज़्यादा हैं। इसके अलावा परमाणु भट्टी नाभिकीय रिएक्टर की संरचना कार्य प्रणाली जो है ये तो इम्पोर्टेंट है, ये तो हर बार आता ही है, तो ये दो आप अच्छे तरीके से तैयार जरूर कर लीजिएगा। इसी के साथ हमारा पेपर नंबर दो जो है उसके सभी यूनिट के मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न जो है वो हमने अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सभी का लिंक मैं आपको दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।